नमस्कार आप सभी को, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर और फिर से अपनी प्रैक्टिस क्लासेस स्टार्ट करते हैं। आज थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक मैं लेके आई हूँ, जो भी जातक की क्वेरीज थी उनको हम सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। उससे पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट है कि हमारा एपीए यानी Advance Predictive Astrology का नया बैच सितंबर में स्टार्ट होने वाला है, तो आप में से जो भी इच्छुक हैं आप नामांकन करा सकते हैं ऑफिस कॉल करके। सितंबर में हम दो और नए कोर्सेज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें से एक कोर्स है हमारा प्रेडिक्टिव बेस्ड टैरो और सेकंड है हमारा न्यूमरोलॉजी। दोनों ही कोर्स हमारे प्रेडिक्शन बेस्ड हैं, तो आप में से जो भी इच्छुक हो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी क्लास। देखिए आपकी स्क्रीन पे एक चार्ट है। सबसे पहले आप डेट ऑफ बर्थ नोट करना चाहें तो कर सकते हैं। मेल चार्ट है ट्वेंटी सेवेंथ मई nineteen eighty eight, fifteen forty five, Jaipur. मैं सीधा प्रश्न पे आऊंगी। कन्या लगन का चार्ट है और राशि भी कन्या ही है, यानी लग्न में चंद्रमा स्थित है। वर्तमान समय में गुरु की महादशा है। गुरु पत्रिका में चौथे और सातवें भाव का स्वामी होकर आठवें भाव में स्थित है और केतु से दृष्ट है। गुरु में शुक्र की अंतर्दशा है। शुक्र वर्तमान पत्रिका में भाग्य और दूसरे स्थान का स्वामी होकर दशम स्थान में लग्नेश और दशमेश बुध के साथ स्थित है और शनि और राहु से दृष्ट है। और जो महादशा और अंतर्दशा नाथ का एक्सिस है वो तीन ग्यारह का एक्सिस बोलेंगे। तो शुक्र में गुरु की दशा में जो हमारे पास सवाल आता है पहले हम उसी को लेते हैं। सबसे पहला सवाल हमारे पास इनका आता है, देखिए अट्ठासी बॉन्ड है, उसके अकॉर्डिंग अभी हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कि मैं घर अपना कब तक ले पाऊंगा। पहला सवाल तो ये आता है कि क्या मैं घर ले पाऊंगा। दूसरा, पहले इन्होंने कोई प्रॉपर्टी खरीदी थी, मतलब इनका घर नहीं था, कुछ छोटी मोटी दुकान जो इन्होंने खरीदी थी वो इन्होंने लोन लेके ली थी। तो हमें दो चीजें समझनी है कि पहली प्रॉपर्टी इन्होंने लोन लेके ही क्यों खरीदी, दूसरा कि अभी अपना घर कब तक खरीद पाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम चतुर्थ भाव को देंगे, देखेंगे, क्योंकि हम प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं, मकान, गाड़ी, वाहन, उसके लिए हम फोर्थ हाउस को देखते हैं। तो फोर्थ हाउस का लॉर्ड कहाँ है? एट्थ हाउस में। एट्थ हाउस में जाना फोर्थ के लिए ठीक है, लेकिन लग्न के लिए अच्छा नहीं। लेकिन एट्थ वो हाउस कौन सा है? वो हाउस एट्थ है, तो कहीं ना कहीं फोर्थ की भी थोड़ी बहुत हानि तो वो करेगा। लेकिन गुरु यहाँ बैठकर अपने घर को देख भी रहा है, यानी थोड़ी मेहनत के बाद मुझे इसका हाउस का रिजल्ट मिलेगा।
चतुर्थ भाव में शनि स्थित है। शनि पत्रिका में पंचम के स्वामी है। योगकारी बोलेंगे हम, लेकिन पूर्ण योगकारी नहीं बोलेंगे क्योंकि मूल त्रिकोण राशि छठे भाव में स्थित है। अब मूल त्रिकोण का ग्रह प्रभाव विशेष रखता है, तो अपने बुद्धि विवेक से आप प्रॉपर्टी खरीदेंगे। कोई साइन करने जाता है तो बड़ा सोच समझ के करता है, है ना। ऐसा नहीं है कि केयरलेसनेस होके और अपने आंख बंद की और कुछ भी प्रॉपर्टी खरीद ली। तो यहाँ जातक का स्वभाव वैसा नहीं होगा क्योंकि ये पंचम का भी स्वामी है शनि, लेकिन क्योंकि ये छठे का भी स्वामी है तो छठे से हम क्या क्या देखेंगे? संघर्ष तो देखते ही हैं, रोग ऋण शत्रु देखेंगे। अब रोग के केस में देखें तो वो सजीव को होगा, यानी माता को परेशानी हो सकती है। ऋण को देखें तो हम प्रॉपर्टी से रिलेटेड ऋण ले सकते हैं, यानी पहले जो इन्होंने प्रॉपर्टी खरीदी, जो छोटी शॉप खरीदी, वो इन्होंने ऋण लेके फिर वो प्रॉपर्टी खरीदी, लेकिन अब वो उसको सेल करना चाह रहे हैं, वो सेल नहीं हो रही है, यानी दिक्कत आ रही है उसको सेल होने में। देखो क्योंकि यहाँ पे शनि बैठा है और वो भी वक्री शनि है। फिफ्थ के लिए फिफ्थ का रिजल्ट अगर हम देखें कि फिफ्थ का स्वामी होके बैठा है तो वो अच्छा है, लेकिन क्योंकि वो सिक्स्थ का भी लॉर्ड है तो वो हर काम में छोटे छोटे डिले जरूर कराएगा, भले ही वो प्रॉपर्टी खरीदने में हो या उसको सेल करने में हो, कुछ ना कुछ अड़चने, वो जो उसका एक तो बेसिक स्वभाव है उसका, और फिर उसका मूल त्रिकोण का प्रभाव भी है, और फिर वो वक्री भी है। तीनों कंडीशंस में हम अगर देखें तो वो कुछ ना कुछ परेशानी जातक को देगा। तो पहला तो हम प्रश्न ये हमें समझ में आ गया कि उसने लोन लेके वो प्रॉपर्टी खरीदी थी, तो ये तो हम बिल्कुल इजीली समझ सकते हैं। दूसरा कि क्या अब मैं प्रॉपर्टी खरीद लूं, क्योंकि अभी भी वो घर देख रहे हैं तो खरीदना चाहते हैं, वो भी लोन लेके ही खरीदेंगे। देखिए लोन लेना आजकल हम जानते हैं कि 90% इवन 95% हम सब लोन लेके ही प्रॉपर्टी खरीदते हैं। दिक्कत वहां आती है जब हमको उसको रीपे करने में परेशानी हो। तो रीपे कैसे करेंगे हम, ये आजकल एक बहुत एक साधारण सा प्रश्न आता है कि क्या हम लोन चुका पाएंगे, तो उसको भी समझेंगे। पहले देखते हैं कि प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं या नहीं। अभी गुरु में शुक्र की दशा है और ये सितंबर तक है, अभी जुलाई चल रहा है, यानी हमारे पास दो महीने का समय अभी है कि फोर्थ हाउस हमारा एक्टिव है। भाव सिद्धि हम देखें तो हमारी भाव सिद्धि भी लगती है। भाव सिद्धि क्योंकि आप लोगों को नहीं पढ़ाया गया है तो मैं यहाँ पे नहीं बताऊंगी कि गोचर में हम कैसे भाव सिद्धि को देखेंगे। तो अगर हम आगे जातक से हम कहना चाहें कि आप प्रॉपर्टी खरीद पाएंगे तो बिल्कुल आप गुरु में शुक्र की दशा है, अभी आपके पास दो महीने का समय है, दशाएं आगे भी आएंगी, ऐसा नहीं है कि दशा आगे नहीं आएगी। गुरु में सूर्य की दशा में भी और प्रत्यंतर दशा आएंगी जहां आप कोशिश करेंगे तो आप ले सकते हैं। यानी इस साल हम दो महीने का टाइम ना देखें कि आप इस साल प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, क्योंकि ट्रांजिट में भी हमें योग दिखता है भाव सिद्धि से, और अभी शुक्र से भी हमें योग दिखता है, बुध की भी दृष्टि है, आगे केतु चतुर्थ को एक्टिव करेगा, सूर्य सूर्य में हम मना करेंगे, लेकिन ये जो चंद्रमा आएगा, क्योंकि चंद्रमा चतुर्थ के कारक होते हैं, तो यहाँ इस दशा में आप खरीद सकते हैं। छोटी छोटी दशाएं आएंगी। मंगल राहु की दशा में हम प्रॉपर्टी खरीदने के लिए मना करेंगे। फिर गुरु की दशा जब आएगी दिसंबर से जनवरी, तब आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। तो कब कब वो अच्छा समय है उसको ट्रांजिट से भी हम मैच करेंगे कि ट्रांजिट में कब वो हमें अच्छा पीरियड मिल रहा है, जब हम जातक को बताएं कि आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन जो, थर्ड क्वेश्चन जो हमारे पास आया कि क्या प्रॉपर्टी के लिए मैं लोन तो ले रहा हूँ, तो मैं रीपे कर लूंगा अपना लोन, क्योंकि पहला वाला इन्होंने रीपे कर लिया, तो क्या इसको भी मैं रीपे कर पाऊंगा? देखिए हमारा स्वभाव है, इंसानी स्वभाव, कि हमें थोड़ी सी चिंता लगी रहती है भविष्य की, है ना। तो रीपे करने के लिए क्या देखेंगे? अगर जनरल हम सोचें कि हमारे ऊपर लोन है तो हम कैसे उसको चुकाएंगे? ऑब्वियसली अगर हमारा धन अच्छा होगा, परिवार का सपोर्ट होगा, है ना, मेरा कार्य क्षेत्र अच्छा होगा, मतलब काम में मुझे परेशानी नहीं है, फाइनेंसेस में मुझे परेशानी नहीं है, तो इजीली मैं चुका दूंगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हम क्या देखेंगे, टेंथ हाउस देखेंगे कि मेरा कर्म कैसा है, है ना, कर्म अच्छा होगा तो पैसा आएगा, लाभ मिलेगा। सेकंड हाउस देखेंगे, सेकंड हाउस की क्या पोजीशन है, और सिक्स्थ हाउस, सिक्स हाउस अगर हमें दिलाता है लोन तो चुकाने के लिए भी वो ही जिम्मेदार है, क्योंकि जहां से हम सुख देखते हैं वहीं से दुख देखेंगे। अगर चतुर्थ से सुख देख रहे हैं, सुख है या नहीं, तो दुख भी वहीं से मिलेगा। लगन से स्वास्थ्य देखते हैं कि हम कितने हेल्दी हैं, तो बीमारी भी वहीं से पता चलेगी कि अगर लग्नेश ही वीक हो गया तो हम बीमार होंगे ही होंगे। तो धन भाव की पोजीशन अच्छी है, धनेश दशमेश के साथ लग्नेश के साथ टेंथ में स्थित है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अशुभ ग्रह का प्रभाव है तो थोड़ा देर लगेगी, शनि अपने घर को देख ही रहा है, लेकिन यहाँ मंगल और राहु भी है। मंगल की मूल त्रिकोण आठवें में, यानी परेशानी तो रहेगी, लेकिन शनि की दृष्टि है तो वो धीरे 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 करके उसको रीपे कर देगा। धन के लिए हम गुरु को देखें तो गुरु की सीधी दृष्टि धन भाव पे, यानी पैसे की कोई दिक्कत रहेगी नहीं। अष्टम में गुरु है, इसका मतलब संतुष्टि भी नहीं रहेगी हम, है ना, सेटिस्फेक्शन भी नहीं रहेगा। जितना आएगा वो कहीं ना कहीं हमारा पैसा लगता जाएगा, बचने की उम्मीद थोड़ी कम रहती है इस इन केस में। चंद्रमा को देखें, धन के कारक, सॉरी धन के कारक नहीं, सेकंड हाउस में काल पुरुष में चंद्रमा को उच्च का कहा गया और लिक्विड कैश के लिए हम चंद्रमा को देखते हैं। धन के लिए हम तीन ग्रहों को मेन देखेंगे, चंद्रमा को देखेंगे, शुक्र को देखेंगे, गुरु को देखेंगे, और वर्तमान पत्रिका में जो सेकंड हाउस का लॉर्ड है उसको देखेंगे। उसके बाद अगर हमारे पास भाग्य का सपोर्ट हो, कई बार ऐसा होता है कि पैतृक संपत्ति भी मिलने के चांसेस रहते हैं, हमारे परिवार का हमें सपोर्ट कितना मिल रहा है कि भाई हमसे नहीं चुकाया जा रहा, तो परिवार वाले सपोर्ट करेंगे कि चलो अभी हम बैंक का दे देते हैं, बाद में हम आपस में कर लेंगे। तो हमें इस चार्ट को देख के लगता है कि वो सारी कंडीशंस अच्छी है, नाइन्थ हाउस की अच्छी है, टेंथ हाउस की अच्छी है, सेकंड हाउस की भी अच्छी है, और कहीं ना कहीं हमारा सिक्स्थ भी अच्छा है।
तो हम जातक को बोल सकते हैं कि कंडीशंस आगे अच्छी हैं तो आप लोन चुका पाओगे। और आगे 2024 तक तो बहुत खराब दशा हम नहीं बोलेंगे। गुरु में सूर्य, गुरु चंद्रमा मंगल राहु, हम जातक को सावधान करेंगे। क्यों? क्योंकि गुरु में चंद्रमा षडाष्टक की दशा है, ये लाभ का स्वामी होकर षडाष्टक में आया है। दो चीजें यानी हेल्थ और पैसा, ये दो चीजें हमारी बिल्कुल पीक पे रहेंगी कि हम इनके लिए सावधान रहें। उसके बाद मंगल होगा और फिर राहु जो कि छठे को एक्टिव करेंगे। अगर पहली दशा हमारी अच्छी नहीं गई है, मान लीजिए गुरु चंद्रमा में हमने कहीं इन्वेस्ट कर दिया, क्योंकि शेयर मार्केट का भी इन्वेस्टमेंट का आजकल बहुत क्वेश्चन आ, आता है, या कहीं और इन्वेस्ट हमने कर दिया, गुरु चंद्रमा में हमारे पास पैसे की कमी रही तो वो गुरु मंगल और राहु में और सिचुएशन हमारी खराब हो जाएगी और फिर आगे शनि की दशा आ जाएगी, जो योगकारी भले ही हो लेकिन मूल त्रिकोण छठे में है तो कुछ ना कुछ प्रभाव वो हमें दिखाता रहेगा। तो बेटर ये रहेगा कि हम गुरु सूर्य तक अपना घर भी बना लें और वो लोन को भी चुका दें। तो देखिए वो इजीली, क्योंकि अगर किसी के लेते सब हैं लोन्स, आजकल आप देखेंगे तो 90% केसेस में आपको यही मिलेगा कि हम इतना डाउन पेमेंट कर देते हैं और इतना हम ले लेते हैं, एक या दो साल से ज्यादा कोई टाइम लेता नहीं है। और इस पत्रिका को देख के हमें बहुत ज्यादा खराब सिचुएशन भी नहीं लगती है कि पैसा नहीं होगा, पैसा होगा, क्योंकि धनेश की पोजीशन अच्छी है, भाग्येश की पोजीशन अच्छी है, चंद्रमा शुक्र गुरु तीनों को अगर फ्रीली देखें तो उनकी पोजीशन अच्छी है। गुरु बस हमारा एट्थ हाउस में है और दशा भी गुरु की है, तो यहाँ ऊपर नीचे लाइफ में धन को लेके लगा रहेगा कि कभी है कभी नहीं है, कभी हमारा कहीं फंस गया, ये सारी सिचुएशंस बनी रहेंगी। तो इसके लिए जातक को हम पहले ही सावधान कर देंगे कि 24 से लेके और 29 तक, फरवरी 29 तक हमारा टाइम रहेगा कि हम यहाँ पैसे को बचा कर रखने की कोशिश करें, कोई बड़े इन्वेस्टमेंट से रुके हम। तो ये छोटा सा आज एक प्रयास था, थोड़ा अलग चार्ट, जो भी हमारे पास चार्ट्स आते हैं कंसल्टेशन के लिए उसमें से एक चार्ट लिया गया है ताकि हम कुछ अलग सीख सकें। तो उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आया होगा। बाकी हाँ, मैं थोड़ा सा एक डाउट और यहाँ पे क्लियर कर देना चाहती हूँ कि हमारे पास बहुत क्वेश्चंस क्वेरीज अभी आ रहे हैं कि आपका जो टैरो और न्यूमरोलॉजी स्टार्ट होने जा रहा है तो वो किस बेस पे आधारित होगा, क्या प्रेडिक्शन हो पाएँगे या नहीं। तो देखिए डेमो क्लासेस लोग बहुत मांगते हैं, लेकिन हमारे यहाँ डेमो क्लासेस नहीं होती हैं, क्योंकि हमको, मुझे नहीं लगता कि जरूरत होगी, इतना सब यूट्यूब पर डला हुआ है तो आप हमारे पढ़ाने का पैटर्न जानते ही हैं। दूसरा, अगर ट्रुथ ऑफ एस्ट्रो की तरफ से कुछ डिलीवर किया जा रहा है तो ऑब्वियसली उसमें प्रेडिक्शन होगा, कुछ ना कुछ सच्चाई जरूर होगी, तभी वो आप लोगों के सामने लेके आया गया। अदरवाइज आप देखेंगे हर थोड़ी थोड़ी दूरी पे आप देखेंगे एक टैरो कार्ड रीडर आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ से अगर कुछ प्रेजेंट किया जा रहा है तो उसमें कुछ ना कुछ अच्छा होगा, इस बात का आप भरोसा रख सकते हैं। बाकी डेमो क्लासेस हम उसकी कोई भी प्रोवाइड नहीं कराते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।